Hello friends, welcome to our channel the value knowledge, जिसमें हम आपके लिए कुछ ऐसा इंपॉर्टेंट नॉलेज लेके आते हैं जो आपको आपके पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ में आगे बढ़ने में हेल्प करता है। और दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं अगर Cheque Bounce हो जाए तो क्या होता है। तो दोस्तों cheque जो बाउंस होता है वो दो केसेस इसमें बन जाती है। पहला केस तो ये होता है कि अगर जो भी cheque होल्डर रहता है उससे अकाउंट में गलती से पैसे कम हो गए या फिर कोई भी साइन में प्रॉब्लम हो गया तो Cheque Bounce हो जाता है। इस केस में दोस्तों आपको म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग करनी पड़ेगी, आपको जो भी cheque होल्डर है उसको कांटेक्ट करना पड़ेगा और उसको उससे नया cheque लेना पड़ेगा, उसको ये बताना पड़ेगा कि Cheque Bounce हो गया है, आप, आप आपके अकाउंट में इनफ रकम रखो। और इस केस में दोस्तों म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग से प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है, जो भी cheque होल्डर रहता है वो नया cheque दे देता है और आपको पेमेंट मिल जाता है। तो ये तो हो गया दोस्तों पहला केस जो कि एकदम सिंपल था, इसमें कोई भी इशू नहीं आता है। अभी दूसरा सिनेरियो ये होता है दोस्तों कि cheque होल्डर जो रहता है उसने जानबूझ के अकाउंट में पैसे कम रखे और वो आपको पैसे देना ही नहीं चाहता है। तो इस केस में दोस्तों आप जो भी cheque होल्डर रहता है उसे लीगल नोटिस भेज सकते हो, उसको नोटिस मिल जाता है और नोटिस मिलने के बाद तीस दिनों के अंदर उसे पेमेंट करना पड़ता है। अगर वो नहीं करता है तो आप उसके अकाउंट उसके लिए आप ले सकते हो लीगल एक्शन और केस चल जा चला जाता है कोर्ट में। अभी इसमें चीज़ें ऐसे होती है दोस्तों कि कोर्ट जो है वो पूरा जो भी इन्वेस्टिगेशन इन्वेस्टिगेशन करता है पूरे केस को और वो जो है वो फैसला सुनाता है। उसके बाद दोस्तों cheque होल्डर को यानी जिसका Cheque Bounce हुआ है उसको सज़ा मिलती है दोस्तों। सज़ा ये मिलती है, दोनों दोनों तरफ से सज़ा होती है दोस्तों, मॉनिटरी भी सज़ा होती है और दोस्तों पनिशमेंट भी मिलती है। तो ये तो डिपेंड करता है कि केस के अमाउंट क्या है और लाइक केस कैसे बनता है, किस लेवल का केस है, कितना सीरियस केस है। और दोस्तों एकदम सीवियर से सीवियर केस में जो भी cheque होल्डर था जिसने Cheque Bounce किया है उसे दो साल की इम्प्रिजनमेंट हो सकती है दोस्तों, यानी उसे कारावास हो सकता है दो साल का। और उसके अलावा दोस्तों उसको जो भी अमाउंट बाउंस हुआ है दोस्तों उसके दो दो गुना, यानी सपोज एक लाख का अमाउंट जो है बाउंस हुआ है तो उसको दो लाख जो है वो पे करने पड़ते हैं एज अ मॉनिटरी पनिशमेंट। तो यही चीज़ें होती है दोस्तों और ये सारी चीज़ें डिपेंड करती है कि केस कैसा है, किस तरह का चेबल cheque जो है वो बाउंस हुआ है। और दोस्तों इसके अलावा जो बैंक्स जो है वो भी चार्जेस लगाती है, यानी पहले केस में जैसे हमने आपको बताया कि अगर आप म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग से भी प्रॉब्लम सॉल्व कर लेते हो तो भी दोस्तों बैंक जो है वो अपने लेवल पे जो भी Cheque Bounce रहेगा वो cheque होल्डर के अकाउंट में से पैसे डिडक्ट करती है। और दोस्तों इसके अलावा जिस अकाउंट में ये पैसे पैसे जाने थे उसके अकाउंट में से भी पैसे डिडक्ट होते हैं। और ये सारे ये जो चार्जेस है वो डिपेंड करते हैं बैंक टू बैंक और डिपेंड करते हैं अमाउंट कितना था। अगर समझ लो कि नॉर्मल केस नॉर्मल केस था दोस्तों, नॉर्मल अमाउंट था तो लाइक 300 400 जो भी चार्जेस लगते हैं। लेकिन अगर अमाउंट अगर ज़्यादा रहता है तो डिपेंड करता है कि कितना अमाउंट है, उसके अकॉर्डिंग टू बैंक जो है वो स्लैब डिसाइड करती है। तो यही सारी चीज़ें होती है दोस्तों। और Cheque Bounce के केसेस में दोस्तों आप ज़्यादातर ये ट्राई करो कि म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग से प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए।
जो भी चेक ओनर रहता है, जो भी चेक होल्डर रहता है, उससे आप कांटेक्ट करो, उससे आप बताओ और ये सारी चीज़ें जो है अपने लेवल पे मैनेज कर लो दोस्तों, क्योंकि अगर कोर्ट में मैटर चला जाता है तो इसे बहुत टाइम लगता है, इसमें बहुत टाइम भी वेस्ट होता है, पैसे वेस्ट होते हैं और कोई भी ये नहीं चाहेगा कि कोई भी आर्गूमेंट हो और इसमें जो भी है वो कोर्ट में मैटर चला जाए, क्योंकि ये बहुत लंबे टाइम के लिए जा सकता है और आपको पैसे मिलने में टाइम लग सकता है। तो तो दोस्तों जब भी आप कोई भी चेक आपके बैंक अकाउंट में डालते हो, आप जिसने भी चेक दिया है चेक होल्डर को आप ये बताओ कि हम चेक डाल रहे हैं कि आपके अकाउंट में इतने अमाउंट है। हो सके तो आप उसके पासबुक का जो भी एंट्री रहेगा वो भी देख लो, जिससे आपको कंफर्मेशन मिल जाएगा कि या इतना अकाउंट का जो भी चेक दिया है उतना अमाउंट जो है उसके अकाउंट में है और कोई भी दिक्कत नहीं आ सकती है। तो दोस्तों अभी आपको अच्छे से पता चल गया होगा कि अगर Cheque Bounce हो जाता है तो आपको क्या करना है, क्या क्या चीज़ें होती है, कितने चार्जेस लगते हैं और क्या क्या पनिशमेंट होता है। इसके अलावा दोस्तों हमारे चैनल पे हमने आपके साथ बहुत सारा ऐसा वैल्यूबल नॉलेज शेयर किया है, आप हमारे प्लेलिस्ट में जाके ये पूरा नॉलेज दे सकते हो। हमारी प्लेलिस्ट एक पूरा ज्ञान का भंडार है दोस्तों और यहाँ पे आपको आपके लिए कोई ना कोई यूजफुल इन्फॉर्मेशन ज़रूर मिल जाएगी। तो दोस्तों हमारे वीडियोज़ रेगुलरली देखते रहो, हमारे वीडियोज़ को लाइक करो, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो, जिससे आपको ऐसी वैल्यूबल इन्फॉर्मेशन घर बैठे मिलती रहेगी और वो भी एक ही चैनल से। तो दोस्तों ये वीडियो में बस इतना ही था, जल्दी मिलते हैं कुछ और इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ, कुछ और इंटरेस्टिंग नॉलेज के साथ। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, थैंक यू वेरी मच.